सो गाइज़ ये कोरियन स्टाइल नेक बनाने के लिए आप अपनी कुर्ती या फिर ब्लाउज़ ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर टॉप पार्ट की Cutting कर ली है। अब नेक बनाने के लिए सेम फैब्रिक लेंगे और उसको फ्यूजिंग पेपर के ऊपर पेस्ट कर लेंगे। ये नेक आप कैनवास के ऊपर भी बना सकते हैं, बट मैं फ्यूजिंग पेपर को इस तरह से फैब्रिक के ऊपर आयरन करके पेस्ट करने के बाद बना रही हूँ। अब देखिए यहाँ से हम अपने नेक की चौड़ाई लेंगे। जितना भी आप अपने नेक की चौड़ाई रखते हैं बस वही मार्क करना है। तो मैं यहाँ पर पौने तीन इंच पर मार्क करूँगी इस तरह से। इसके बाद हमने नेक की जो लंबाई है वो मैंने साढ़े छः इंच ली है। आधा इंच इसका दबाव में चला जाएगा कंधी से और ये छः इंच पर तैयार होगा। अब ऊपर से जितना भी लिया है हमने उसका हमने हाफ मार्क करना है ऐसे करके। तो पौने तीन का ये हाफ है, ये देख सकते हैं आप। इसके बाद हमने इस मार्क को ऊपर की तरफ तिरछा करके मिला देना है ऐसे करके। अब हमने इसको ओपन करना है और यहाँ पर हम देखेंगे हमने नेक की चौड़ाई एक साइड से कितनी ली थी, पौने तीन इंच, यानी ये साढ़े पाँच इंच की चौड़ाई आई है। या फिर इसका आप सेंटर देख लीजिए, ये इस साइड से भी हमने पौने तीन इंच लिया है। तो टोटल हमारे नेक की जो चौड़ाई है वो साढ़े पाँच इंच हो गई है ऐसे करके। अब इस वाले पॉइंट को हमने इस तरह से राउंड शेप में मिलाना है ऐसे करके। तो अभी थोड़ी सी शेप मुझे और चेंज करनी है, तो इसकी जो शेप है वो कुछ इस तरह से रहेगी। फ्री हैंड से हमने इस तरह से इसकी मार्किंग कर ली है। अब एक्स्ट्रा बाहर की तरफ से कट कर देंगे। इसके बाद इसकी रॉन्ग साइड में टर्न कर देंगे और एक पैर का दबाव लेते हुए हमने फोल्ड करना है। उसके बाद इसके ऊपर सिलाई कर लेनी है। सो पूरे में हमने इस तरह से सिलाई कर ली है। अब देखिए ये जो मार्किंग है ये गलती से मैंने राइट साइड पर यानी फैब्रिक की तरफ कर ली है। ये मार्किंग हमने फ्यूजिंग पेपर यानी कैनवास वाली साइड करनी है इस तरह से। सो गाइज़ ये नेक मैं टॉप पार्ट पर बना रही हूँ। आप इसको सिंपल कुर्ती पर भी बना सकते हैं। मेरे टॉप पार्ट का मेजरमेंट कुछ इस तरह से है। सात इंच शोल्डर है, सात इंच इसका आर्मोल है और ये इसका बस्ट है साढ़े आठ इंच। बस्ट आपका कुछ भी हो सकता है, जो भी आपका साइज़ है। उसके बाद आगे की तरफ मार्जिन ऐड कर लेना है और आठ इंच पर इसकी कमर की फिटिंग है। और टॉप पार्ट की जो लेंथ है वो मैंने पंद्रह इंच ली है, चौदह इंच पर तैयार हो जाएगा। अब कपड़े की सीधी साइड पर हमने सेंटर पर मार्क किया है। अब ये नेक का जो हमारा पैटर्न इसके ऊपर रखेंगे सेंटर से सेंटर मिलाते हुए। इसके बाद हमने stitching करनी है। सो जो हमने मार्किंग की है इसी के ऊपर सिलाई कर लेंगे इस तरह से। इसके बाद हमने जहाँ हमने सिलाई की है वहाँ से एक पैर का दबाव आगे की तरफ छोड़ते हुए एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लेना है। कट करने के बाद हमने इसमें छोटे छोटे नॉचेस लगाने हैं और ये वाला जो फैब्रिक है ये हम एक साइड में रखेंगे। ये हमारे नेक का पैटर्न है अब इसमें हमने छोटे छोटे कट लगाने हैं और उसके बाद हमने इसको रॉन्ग साइड में टर्न करने के बाद अच्छे से एक सिलाई कर लेनी है और आयरन कर लेना है। सो ये रॉन्ग साइड में इस तरह से चला जाएगा, बाद में हम इस पर तुरपाई कर लेंगे। तो ये नेक्स्ट जो हमारा कट निकला है, इसी की हेल्प से हमने अपना नेक का पैटर्न कट करना है। तो देखिए कुछ इस तरह से रखेंगे। ऊपर की साइड से मैंने थोड़ा सा फैब्रिक निकाल दिया है यहाँ से। अब इसकी इस साइड से जो गोलाई है उसी गोलाई को हमने मार्क करना है। तो इसके बराबर बराबर हम यहाँ से मार्क करेंगे ऐसे करके। इसके बाद इस मार्क से नीचे की तरफ मैं साढ़े पाँच इंच ले रही हूँ। आप इसको आधा इंच बढ़ा भी सकते हैं, यानी छः इंच भी ले सकते हैं। तो मैंने साढ़े पाँच इंच की गोलाई पर इस तरह से मार्क कर लिया है। अब इन सभी मार्क को हम एक दूसरे के साथ मिला लेंगे। इस तरह से मार्किंग करने के बाद अब हमने इनकी Cutting करनी है। सो गाइज़, ये नेक बनाने के लिए मैंने रियॉन फैब्रिक लिया है। आप इसमें डबल जॉर्जेट शिफॉन या फिर कोई भी ऐसा वेवी फैब्रिक जिसमें लचक होती है वो ले सकते हैं। तो कॉटन फैब्रिक में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। अब देखिए ये जो हमने सर्कल कट किया है इसको हमने रॉन्ग साइड में क्वार्टर इंच डबल फोल्ड करके सिलाई करनी है। तो बिल्कुल बारीक बारीक हमने फोल्ड करना है और इसके ऊपर सिलाई करनी है इस तरह से। सो गाइज़, वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर ज़रूर कर दें और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। अब देखिए इसकी बाहर वाली साइड में भी हमने ऐसे ही क्वार्टर इंच फैब्रिक को फोल्ड करना है और सिलाई करनी है। तो इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल पर विज़िट कर सकते हैं, जहां पर आपको अलग-अलग तरह के डिज़ाइंस मिलेंगे। तो ये हमारा नेक का पैटर्न कुछ इस तरह से तैयार हो गया है। इसके ऊपर मैंने अच्छे से आयरन कर ली है, ये देख सकते हैं आप। अब इसको हमने नेक के ऊपर लगाना है। तो जो हमने ये नेक बनाया है इसको इस तरह से रखेंगे और देखिए इसके ऊपर इस तरह से रखेंगे ऐसे करके। अब यहाँ से हमने एक मार्क कर लेना है बिल्कुल सीधा। उसके ऊपर ये जो पैटर्न है ये हम इस तरह से घुमा कर रखेंगे। इस तरह से रॉन्ग साइड जो है वो ऊपर आ जाएगी और इस मार्क पर हमने ये इस तरह से रखना है, यहाँ से मिलाते हुए रखेंगे और आधा इंच का दबाव लेकर हमने सिलाई करना स्टार्ट करना है। तो यहाँ पर मैं तीन प्लेट्स बना रही हूँ आधा आधा इंच की, ऐसे करके। तो ये तीन प्लेट्स हमारी आ गई हैं। अब इसको हमने पक्का कर देना है और यहाँ से निकाल लेना है। तो इस सेंटर में हमने इसको स्टिच किया है।
अब इसको हमने दूसरी साइड में टर्न करना है, यानी जो नेक की गोलाई है उसके अकॉर्डिंग। यहाँ से जो हमारी एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको कट करके निकाल देंगे। अब इसको हमने देखिए कुछ इस तरह से रखा था जब प्लेट्स डाली थी। अब इसको हम ऐसे करके मोड़ देंगे और यहाँ से जो है जितनी भी दूरी आई थी तो मेरे हिसाब से ये ढाई इंच है, तो इस कंधी पर भी हम ढाई इंच पर मार्क करेंगे। और अब हमने इसको यहाँ से सिलना स्टार्ट करना है। ये देखिए इस तरह से सेट कर लेंगे और इस मार्क से रखकर अब हमने प्लेट्स बनानी है। सो जिस तरह से हमने नीचे प्लेट्स बनाई थी वही गैप देते हुए हम ऊपर की तरफ रखेंगे और ये जो गोलाई है ये कुछ इस तरह से आ जाएगी। सो ये हमारी पहली प्लेट्स है शोल्डर की तरफ से। बाकी दो प्लेट्स हम बना लेंगे आधा आधा इंच की दूरी पर। तो ऐसे करके ये हमारा डिज़ाइन आ जाएगा। ये देखिए, तो बस हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो चुका है। आप चाहे तो इसको बंद कर सकते हैं या फिर इसी तरह से रहने दे सकते हैं। तो किनारे पर अगर आप सिलाई लगा देंगे तो ये ऊपर से बंद हो जाएगा। अब इसके ऊपर मैंने ये वाइट कलर के मोती लिए हैं। ये मोती आप हाथ वाली नीडल के साथ भी अटैच कर सकते हैं या फिर आप इस तरह से पंचिंग मशीन के साथ भी अटैच कर सकते हैं। तो मेरे पास ये पंचिंग मशीन है तो ये इससे मोती लगाना बहुत ही आसान हो जाता है और टाइम भी बहुत ही कम लगता है। तो ये जो मोती है ये पिन की हेल्प से लगता है। तो अपनी कई वीडियो में मैं इस मशीन के बारे में डिटेल में बता चुकी हूँ। तो देखिए इस तरह से हम ये चार मोती लगा लेंगे ऐसे करके और बस इसी के साथ जो हमारा डिज़ाइन है वो कंप्लीट हो जाएगा। एंड इस मशीन से जब हम मोती लगाते हैं तो रॉन्ग साइड में देख सकते हैं आप बहुत ही अच्छे से फिनिशिंग आती है। जो पिन है वो रॉन्ग साइड में चली जाती हैं। सो गाइज़, अगर आप अपनी पसंद का कोई भी ऐसा डिज़ाइन बनवाना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर उसकी पिक सेंड कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का जो लिंक है वो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा या फिर आप डायरेक्ट इंस्टाग्राम पर सर्च कर सकते हैं ज़ैदी ट्रेंडी फैशन। सो वहाँ पर आप अपनी किसी भी पसंद के डिज़ाइन को मुझे सेंड कीजिए, मैं यहाँ पर tutorial दूँगी। तो चलिए यहाँ आकर वीडियो कंप्लीट होती है। उम्मीद करूँगी अब तक आपने इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा और ये वीडियो अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching this video.